एक बार की बात है, एक शांत, सुरम्य गाँव में दो महिलाएँ रहती थीं, श्रेया और प्रिया। वे न केवल पड़ोसी थी, बल्कि एक ही घर की बहुएँ भी थीं, जो कई भारतीय परिवारों में एक कॉमन सी बात है। हालाँकि वे दोनों अपने परिवार से बहुत प्यार करती थी, लेकिन घर चलाने के उनके तरीके बहुत अलग अलग थे। बड़ी बहू श्रेया पारंपरिक थी और पुराने ढंग से काम करना पसंद करती थी। वो जल्दी उठती थी, रंगीन साड़ी पहनती थी और अपने दिन की शुरुआत मसाले पीसने और स्वादिष्ट भोजन पकाने से करती थी। वो पीढ़ियों से चली आ रही परंपराओं को आगे बढ़ाने में विश्वास करती थी। छोटी बहू प्रिया मॉडर्न जमाने की थी। घरेलू कामकाज को अच्छे तरीके से करने के लिए उन्होंने अपने स्मार्टफोन में एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया करती थी। वो तुरंत और सुविधाजनक काम करना पसंद करती थी और अक्सर मॉडर्न कपड़े पहनती थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, घरेलू कामकाज में श्रेया और प्रिया के बीच तनाव बढ़ने लगे। श्रेया को लगा कि प्रिया परंपराओं की तोड़ रही है, जबकि प्रिया को लगा कि श्रेया बदलाव के प्रति विरोध कर रही है। एक दिन परिवार ने दोस्तों और रिश्तेदारों को आमंत्रित करके अपने घर पर एक भव्य उत्सव आयोजित करने का फैसला किया। श्रेया और प्रिया दोनों को दावत तैयार करने का कार्य दिया गया। यही से उन दोनों के बीच विवाद अधिक बढ़ गया। उनके विचार और मतभेदों के बीच अप्रत्याशित घटित हुआ। अचानक बिजली चले जाने से प्रिया के प्रिय स्मार्टफोन सहित पूरे गाँव में अंधेरा छा गया। श्रेया, जो पारंपरिक तरीकों से खाना पकाने की आदी थी, बिजली कटौती से परेशान नहीं थी। उन्होंने मोमबत्ती की रोशनी में खाना बनाना जारी रखा और पारंपरिक व्यंजनों का अपना ज्ञान प्रिया के साथ साझा किया। उत्सव बेहद सफल रहा और उनके परिवार और मेहमानों ने आधुनिक स्पर्श से युक्त स्वादिष्ट पारंपरिक व्यंजनों का आनंद लिया। श्रेया और प्रिया ने एक दूसरे की खूबियों की सराहना करना और उनके मतभेदों का सम्मान करना सीखा। श्रेया और प्रिया की संघर्ष से सहयोग तक की यात्रा की कहानी एकता, सम्मान और परंपरा और आधुनिकता के सही मिश्रण की एक दिल छू लेने वाली कहानी बन गई।